Exercise 9.1 का ही हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4। हमें क्या करना है, find the value of theta when L and R are given. तो हमने एक रिलेशन पढ़ा था बच्चों, वो क्या था, L equal to R theta, और हमने कहा था एल और आर जो हैं वो इन द सेम यूनिट्स होंगे और थीटा जो होगा शुड बी इन Radian होगा। तो एल एंड आर हमें गिवन है, हम इस जो हमारे पास रिलेशन है इसमें पुट कर देते हैं, यहाँ से हम थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो थीटा क्या आ जाएगा, एल ओवर आर। एल हमारे पास गिवन है 3.2 मीटर और आर क्या है 2 मीटर। अब आप देखें एल और आर जो है वो सेम यूनिट में है। अगर हमारे पास सेम यूनिट में नहीं होता, जैसे कि अगर हमारे पास एल सेंटीमीटर में होता और आर मीटर में होता, तो हम क्या करते, कन्वर्ट करते, किसी एक यूनिट में ले जाते, या सेंटीमीटर को मीटर में ले जाते या मीटर को सेंटीमीटर में ले जाते। तो थीटा की यहाँ से वैल्यू क्या आ जाएगी, अगर हम डिवाइड करके चेक कर लें तो क्या आ जाएगा हमारे पास आंसर 1.6 Radian. हमने यही फाइंड आउट करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, वो हमारे पास क्या है, हमने वैल्यू ऑफ आर फाइंड करनी है when L and theta are given. तो हम सॉल्व करते हैं, अगेन हम वही रिलेशन को यूज़ करेंगे L equal to R theta को, और यहाँ से हम क्या करते हैं आर की वैल्यू के लिए सॉल्व कर लेते हैं। तो आर यहाँ से क्या आ जाएगा, एल ओवर थीटा। अगर मैं एल की गिवन वैल्यू को प्लग कर दूँ, क्या है 5 सेंटीमीटर, और थीटा जो है, अब देखें आप यहाँ पर बात देखें और करें कि थीटा जो है वो हमारे पास Radian में गिवन है। अगर हमारे पास थीटा डिग्री में होता तो हम पहले क्या करते, उसे Radian में कन्वर्ट करते और फिर इस रिलेशन में थीटा की वैल्यूज प्लग करते। अभी हमारे पास यहाँ पे थीटा गिवन है हाफ Radian, तो हम अगर इसको सॉल्व कर लें तो हमारे पास क्या आ जाएगा 10 सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ से क्या किया, L equal to R theta की रिलेशन को यूज़ करते हुए value of R find out कर ली। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.